पार्टियों का संकल्प पत्र, घोषणा पत्र होता है, वो दस्तावेज होता है, क्योंकि हमारी लड़ाई Congress से नहीं है, हमारी लड़ाई बसपा से भी नहीं है।
जी। श्योर।
हमारी उत्तर प्रदेश में जिसकी लड़ाई है, आ, मैं उसका दस्तावेज लेकर के आया हूं। ये प्रेम शुक्ला जी आ, शायद समझ जाएं, पहचान जाएं कि आ, मैं उनको क्या दिखा रहा हूं। ये आपका भारतीय जनता पार्टी का संकल्प पत्र है जो आपने वादा किया था। और कौन सा वादा? वादे तो बहुत हैं इसमें, लेकिन मैं पेज नंबर सात पे जाऊंगा, जहां पर BJP ने वादा किया था कि प्रदेश के सभी युवाओं को कॉलेज में दाखिला लेने पर बिना जाति और धर्म के भेदभाव के मुफ्त लैपटॉप दिया जाएगा।
जी।
राज्य के सभी युवाओं को कॉलेज में दाखिला देने पर स्वामी विवेकानंद युवा इंटरनेट योजना के अंतर्गत प्रति माह एक जीबी इंटरनेट मुफ्त दिया जाएगा। प्रतीक जी, साढ़े चार साल से अधिक हो गया है और मुझे याद है नेताजी एक बात हमेशा हम लोगों को समझाते हैं कि भ्रष्टाचार सिर्फ पैसे का लेन देन ही नहीं होता है, वादा खिलाफी भी भ्रष्टाचार है। और इस अगर वादा खिलाफी को भ्रष्टाचार माने तो साढ़े चार साल में भारतीय जनता पार्टी की योगी जी की सरकार ने सारे रिकॉर्ड भ्रष्टाचार के तोड़े हैं। जहां तक सवाल Congress का है, Congress की नेता ने वादा किया है, हम तो, हमको तो खैर याद नहीं Congress कब सरकार में रही है, हम बहुत छोटे रहे होंगे, जब से हमने होश संभाला तब से तो सरकार में है नहीं। एक तो अब वो क्या कहेंगे, क्या करेंगे, BJP की तरह वादा निभाएंगे। देखिए, जिस उत्तर प्रदेश में प्रतीक जी दो लोगों के बीच चुनाव होने जा रहा है, एक तरफ भाजपा, एक तरफ Samajwadi Party, और दोनों के घोषणा पत्र महत्वपूर्ण होंगे उत्तर प्रदेश की सम्मानित जनता के लिए।
राइट साहब, मैं डिबेट ओपन करता हूं।
प्रियंका जी तो ये भी कह सकते हैं कि प्रतीक जी, हम प्रतीक जी हमारी सरकार बनेगी तो हम आपको न्यूज 18 जैसा एक बड़ा चैनल खरीद के दे देंगे, आप मालिक हो जाएंगे।
<laughs> यही रह गया था बस।
आप भरोसा कर सकते हैं, आप कर सकते हैं भरोसा।
एक, एक ने कार दिलवाई, एक ने कार दिलवा दी थी और दूसरे ने चैनल।
पार्टी के गुंडे हो और चाहे वो BJP के गुंडे हो।
जी, आ!
नहीं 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 मैं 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 तथ्यों पे, क्योंकि क्योंकि सुरेंद्र राजपूत जी बैठे हैं, ये हमारे बड़े भाई हैं,
नहीं, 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 ये गलत बात है। देखिए नहीं धर्मवीर जी, ये कहें धर्मवीर जी, धर्मवीर जी ये नहीं, धर्मवीर जी ये नहीं, ये
नहीं
ये बड़े भाई हैं,
नहीं,
नहीं, ये, ये तुष्टीकरण की जो भाषा सुनील साजन बोल रहे हैं, इनके गुंडा राज को भी प्रदेश की जनता नहीं भूली है।
हम इनका भी सम्मान करते हैं, इनके दल का भी करते हैं, इनके नेता का भी करते हैं।
अरे वो बग्गी कहाँ चली गई जो वहां सैफई में घूमती थी, अब बग्गी नहीं दिखाई दे रही है।
अरे कौन बोल रहा है,
आजम खां जो है जेल में सड़ रहे हैं,
कौन बोल रहा है, किसको बुला लिया
बुआ की पार्टी के, बुआ
लेकिन आप गए नहीं
आपने प्रतीक जी?
की पार्टी के कौन बोल रहा है?
होंगे वहां पर देखने के लिए।
आपने पूछा, उन्हें बता दिया, बुआ की पार्टी के लोग बोल रहे हैं,
आप कितने बड़े मुसलमानों के हितैषी हैं ये पूरे प्रदेश की जनता जानती है आपको।
कौन है,
बुआ की पार्टी के, बसपा के, बुआ की पार्टी के मैंने बताया।
कौन बोल रहा है? अरे बसपा को कौन पूछ रहा साहब?
बहुजन समाज पार्टी का जागरूक कार्यकर्ता बोल रहा हूं, उत्तर प्रदेश का।
बसपा को बहन जी को छोड़ के सब Samajwadi Party में आ गए।
जागरूक मतदाता बोल रहा हूँ सुनील साजन जी।
आप भी आ जाइए, आपका हम स्वागत करते हैं। हम तो पिछड़े दलितों की लड़ाई लड़ रहे हैं, हम आपका भी स्वागत करते हैं।
भाई हम तो मैदान में हाँ, आप आप पॉकेटों की राजनीति करते हैं, आप आजमगढ़ की राजनीति करते हैं, आप सैफई की राजनीति करते हैं, आप
आप आइए दल में, हम सम्मान दिलाएंगे। आप अगर कहीं चुनाव लड़ना चाहेंगे तो हम उस पर विचार करेंगे। हम आपको चुनाव लड़वा करके
राइट
रामपुर की राजनीति
सदन लाएंगे।
सर, राइट सर,
कहां
करते हैं,
मैंने बात ली आपकी, मैं
पड़े हैं आप?
आप संभल की राजनीति।
आ रहा हूं, दोनों को शांत करता हूं, दोनों को शांत करता हूं।
अरे आप आ जाइए।
उन्होंने पेज नंबर 32 करवाया था, लेकिन दिल्ली विधानसभा में दो रुपए किलो का आटा का BJP ने भी कहा था, इलेक्ट्रिक स्कूटर की बात भी कही थी, साइकिल की भी बात कही थी लड़कियों को। बिहार विधानसभा में वैक्सीन का वादा था, असम में साइकिल देने का वादा था BJP का चुनाव में, और बंगाल में केजी से पीजी तक लड़कियों की पढ़ाई मुफ्त का वादा था, अन्नपूर्णा कैंटीन में पांच रुपए की थाली का वादा था, एक रुपए किलो में चावल और आटा का वादा था। तो वादे तो सभी करते हैं। अब सवाल जो Sunil Yadav ने उठाया है और उन्होंने निकाल के जो संकल्प पत्र पढ़ा, उसमें उन्होंने पेज नंबर बत्तीस का उल्लेख किया। पेज नंबर बत्तीस ही था शायद जो आपने बोला, और उसका उन्होंने उल्लेख कर दिया। अब आपके ये मेरे पैनलिस्ट आखिरी हैं, शिवम त्यागी, उसके बाद डिबेट ओपन है। जी शिवम।
प्रतीक जी नमस्कार। और सवाल बहुत सारे हो गए तो मुझे लगता है उनको जवाब देने में थोड़ा समय लग जाएगा, तो मैं आशा करता हूं कि आप मुझे थोड़ा सा मेरे साथ न्याय करेंगे। सबसे पहले 40% जो रिप्रेजेंटेशन महिलाओं की बात की है प्रियंका गांधी जी ने, मैं सम्मान करता हूं इस देश की एक एक महिला इस देश के लिए, इस देश का गौरव है। ये तो देश ही झांसी की रानी का है, तो कुछ नया आप नहीं कर रहे हैं। लेकिन मैं मानता हूं कि इस देश की एक एक महिला और एक एक राज्य की महिला उतनी ही महत्वपूर्ण है जितनी उत्तर प्रदेश की है। तो जहां आपके पास कुछ है, जहां आप सरकार में हैं, वहां ना 40% का रिप्रेजेंटेशन देंगे, ना 4% का रिप्रेजेंटेशन देंगे, और जहां उत्तर प्रदेश में 3 में ना 13 में, यहां पर आकर कहते हैं कि हम 40% देंगे। लेकिन आपका अधिकार है, आप इस तरह के प्रोमिसेस कर सकते हैं। स्कूटी, मोबाइल फोन, मैं कहता हूं बहुत अच्छी बात है, स्कूटी मोबाइल फोन दीजिए, लेकिन पंजाब की जो महिलाएं उन्होंने वोट दिया था उनको दे दिया क्या आपने स्कूटी और मोबाइल? या देने वाले हैं, या छत्तीसगढ़ वालों को, या राजस्थान वालों को, किसी को दिया क्या? नहीं दिया। आगे आ जाते हैं। एक और बात हुई बीच में बिरयानी खाने को लेकर सुरेंद्र राजपूत जी ने कहा, मैं कहना चाहता हूं उन्नीस सौ उनसठ में नेहरू जी, अड़सठ में इंदिरा जी और 2005 में राहुल गांधी जी आपके शहजादे बाबर की कब्र पर जाकर मत्था टिकाकर आ चुके हैं, ये देश जानता है, तो कृपया करके ना बात करें। आपने प्रेम जी की बात का रेफरेंस मांगा था एडविना माउंटबेटन का, मैं आपको एक किताब सजेस्ट करता हूं, मैरीगोल्ड डायरीज बाय कुमकुम चड्डा, तो उसको पढ़ लीजिएगा, नेहरू जी के बारे में आपको काफी सारी जानकारियां आ जाएंगी। अब आगे आते हैं। आपने कहा कि, कि प्रॉमिस करके भी पूरा ना करना भ्रष्टाचार, यह समाजवादी का कहना था। मैं कहता हूं कि ठीक है, कुछ प्रॉमिसेस हुए होंगे, कुछ पूरे हुए होंगे, कुछ नहीं हुए होंगे, लेकिन एक चीज साहब जरूर हुई है, मेरे प्रदेश से पचास पचास हजार, लाख लाख, दो दो लाख रुपए बॉलीवुड वालों की तनख्वाहें नहीं बंधी हुई हैं। वो जो करोड़ों रुपए का आ, वो होता था ना समागम सैफई में, वो नहीं हो रहा है पिछले दिनों से। सुकून है इस बात का कि टैक्स जो मैं दे रहा हूं कम से कम वो सड़कों में, एयरपोर्ट्स में और तमाम तरह की चीजों में लग रहा है। आखिरकार मैं एक और बात कहना चाहता हूं, दलितों की लड़ाई की बात की यहाँ पर धर्मवीर जी ने, और इन्होंने कहा हम बाकी सबकी लड़ाई कर रहे हैं।
नहीं वो में जा रहा है, गोरखपुर मठ में जा रहा है, वो गोरखपुर के मठ में जा रहा है।
मैं सिर्फ इतना कहना चाहता हूं, दलित क्या बहन जी ही हैं? अरे भैया दलित क्या बहन जी है या बहन जी के भैया जी ही दलित है क्या? जो गरीब दलित है उस तक तो जाते ही नहीं आप। यादव क्या सिर्फ हमारे अखिलेश यादव जी ही हैं? परिवार से बाहर निकल के देखिए, अपने बेटों को, भाइयों को, पोतों को अरबोपति और सत्ताधारी बनाना बंद कीजिए। अगर दलितों का और यादवों का और अति पिछड़ों का और पिछड़ों का इतना ही प्रेम है तो जाइए जनता के बीच में से एक रिप्रेजेंटेटिव चुनकर लाइए।
राइट सर, सुनील यादव, उसके बाद प्रेम राज, राजपूत जी, फिर धर्मवीर, मैं आता हूं।
तीस तीस साल हो गए, परिवार से बाहर निकला नहीं गया आपसे
जी।
सबसे पहले सबसे पहले सबसे पहले सुनील यादव जी, सुनील यादव जी, सुनील यादव जी।
और आप बात कर रहे हैं।
देखिए देखिए प्रतीक जी, मुझे भरोसा था कि प्रेम शुक्ला उसका जवाब नहीं दे पाएंगे, त्यागी जी ही देंगे, क्योंकि दो दो प्रवक्ता हैं। हम केवल ये जानना चाहते हैं क्या गड्ढा मुक्त हो गया है? ये जो संकल्प पत्र मैं लेके बैठा हूं, क्या इसमें एक भी पेज की एक भी लाइन या एक भी कॉलम का एक भी काम योगी सरकार ने किया है?
हाँ।
और अगर किया तो आप बता दो, हम देश के सामने पढ़ देंगे ये काम हुआ है।
हाँ। हाँ।
और अगर आप जानना चाहते हैं कि क्या हुआ है तो हम वो भी गिना देंगे, हम वो भी लेकर के आए हैं, क्योंकि आप लोग देश के सामने इतना झूठ बोल देते हैं कि सच बताना बहुत जरूरी हो जाता है।
हाँ।
हम आपकी उपलब्धि बताएं, आप सुनना चाहेंगे?
अच्छा ठीक है। अच्छा सुनील भाई मुझे बताइए जरा, 2014 से पहले इस देश में मैं अब अब आपने अब आपने सवाल पूछा, जवाब भी नहीं ले रहे।
माननीय अखिलेश यादव जी के किए हुए काम जी,
देखिए अब जवाब तो ले लीजिए, जवाब ले लीजिए।
अरे हमारी सुन लीजिए, हमारी सुन लीजिए।
आपने जवाब देने के लिए मुझे कहा, मेरा जवाब स्वीकार कीजिए गुरुवर, जवाब स्वीकार।
हाँ ठीक, ठीक है।